हलो बच्चो कैसे हैं आप लोग मैं शान जरू से ये का फिल से आपको स्वागत करता हूँ ADP Star Learning Platform पे Corona का टाइम चल रहा है होग करता हूँ तुम लोग अपनी एवं अपने फैमिली का खयाल रख रहे होगे एक्जाम का टाइम बहुत नस्दीक आ गया तो आज का जो सेशन है वो अपन डिसकस करने वाले है कि फिजिक्स के पेपर को कैसे एटेम्ट किया जाए वैसे मैं किलिरली बता दू जिनका भी अभी तक टेस्ट में फिजिक्स में मार्क सही चल रहा है तो उनको ये स्ट्रेटजी सुनने की आविशक्ता नहीं है वो अपनी स्ट्रेटजी में कोई चेंजेस नहीं लाए ये उनके लिए है जिनको अभी भी कन्फिूजन है कि फिजिक्स के पेपर को कैसे एटेम्ट करते हैं क्या सबसे बेस्ट स्ट्रेटजी होनी चाहिए किस तरीके से पेपर एटेम्ट करें कि हम मैक्सिमम मार्क स्कोर कर सकते हैं फिजिक्स में ये उनके लिए है जिनका अच्छा चल रहा है वो अपनी स्ट्रेटजी में बिल्कुल भी चेंज ना लाएं बिल्कुल भी चेंज ना लाएं जो कि कई बार क्या होता है कि हम लास्ट मोमेंट पर अगर चेंज लाते हैं तो वो चेंज साइध हमसे सही से हो नहीं पाता है तो ये उनके लिए ही है जिनका पेपर स्टेटजी उतना अच्छे से नहीं चल रहा है तो आज मैं कुछ points discuss करने वाला हूँ और उन points का मैं तुम्हे practical example भी बताऊंगा कि भाई देखो ये question में कैसे अपने को सोचना है क्या करना है वो practical example भी मैं बताऊंगा तो पहले अपन points देखते हैं फिर practical example देखेंगे वीडियो में जो भी आ चुके हो लाइक कर देना शेर कर देना ठीक है तो start करते है सबसे पहला तो point होता है वो होता है target देखो ये बहुत important है कि जब भी तुम्हें एक्जाम में बैठो तुम्हारे दीमाद में एक set target होना चाहिए और target बहुत बढ़ा भी नहीं होना चाहिए target बोले तो कि भाई मेरे को physics में 25 question में 15 question सही सही करना है ये एक target होता है अब ऐसा नहीं कि 25 मेरे को 24 सही करना है तो ऐसा भी target मत लो जो बिल्कुल आउकास से बाड़ी हो ऐसा target ले लो कि हाँ भाई मैं ये achieve कर सकता हूँ तो physics में 25 में मेरे को 15 सही सही attempt करना है ये मेरा एक target मेरे दिमाग में defined है 15 से ज़्यादा कर दूँ तो अच्छी बात है बढ़ हाँ यार 15 तक मेरे को सही करना है ये एक target होना चाहिए तुमारे दिमाग में फिजिक्स में खास करती है दूसरा important बात है question को proper time देके पढ़ो यैसे कोई question तुम्हें मिला तो उस पर time दो सबसे पहले एक एक life reading दो और दिमाग में ये सोचू 10 सेकेंड तक सोचना है तुम्हें कि ये किस chapter का है और किस part का है अब वो chapter अगर तुम्हारा strong point है या उस chapter में तुम्हें confidence है तो 10 सेकेंड सोचने के बाद तुम उस सवाल को कर सकते हो लेकिन कहीं भी थोड़ा सा भी plus minus है कि नहीं यार पता नहीं ये chapter में उतना अच्छे से पढ़ा हुआ नहीं है तो better है कि उस question को skip करके 10 सवाल तो free के, 10 marks तो free के चलेगा न silly mistake के तो इसलिए अपने को ऐसा नहीं करना है silly mistake avoid करने के लिए better है कि अगर थोड़ा से भी confusion है तो उसको छोड़के आगे बढ़ जाया करो तो 10 second question सोचते में ऐसा ही question लेखे और करना है start करने ये काम बिल्कुल भी मत करना physics में खास करके बिल्कुल नहीं करना अगली बात आती है वही confidence में हो तो ही attempt करना skip if taking time अगर time ज्यादा लगड़ा है सवाल करने मालो तुम्हें एक सवाल तुम्हें लगा कि हो जाएगा बर जब तुम्हें करना है start किया कई बार होता है कि हम first जाते सवालों में तो अब ऐसा दिल पे नहीं ले लेना आपने को कि भाईसाब ऐसा है कि ये chapter तो मेरे को आता है इसका सवाल कैसे नहीं बनेगा अभी मैं दिखाता हूँ बना कि ये दिल पे नहीं लेना आपने को इस्किप करने आगे बढ़ जाना है अब जिसे जही मेंस में जो questions आते हैं मैं उन questions की बात करता हूँ practical example तुम्हें दिखाता हूँ जैसे माल लो कई सारे questions आते हैं suppose पहना question कुछ ऐसा है अब यह जो सवाल है जैसे मैंने start किया पढ़ना a uniform disc of mass m radius r is rolling down on a rough inclined plane तो मिने दिमाग में जैसे से पर रहा हूँ एक picture create हो रही है तो बेटर यही रहेगा कि जैसे तुम्हें यह सवाल मिले सबसे पहले तुम क्या करो एक picture draw कर दिया करो कि भाई ऐसा है कि यह कुछ ऐसा चल रहा है बना दिये picture तो picture से clarity और बढ़ जाती है कि भाई rough inclined plane पे यह must pure rolling करता हुआ नीची आ रहा है यह angle 30 degree दीव हुई है तो जैसे मैं धीरे-धीरे सवाल पना हूँ मेरे को picture clear होता जा रहा है और मैं diagram बना रहा हूँ तो अब जैसे यह सवाल मैंने पढ़ा कि यह rotation का सवाल है pure rolling का सवाल है अब जैसे pure rolling मेरा strong point है तो मैं सबसे पहले picture बनाओगा सवाल करना है start कर दूँँगा सोच के लेकिन अगर pure rolling मेरा weak point है बेटर है कि सवाल को मैं skip करके दूसरे सवाल पे चला जाओ पहला तो यह ध्यान होना चाहिए इस तरीके से करना है दूसरा point एक सवाल और देखो जैसे मानों यह सवाल अब यह सवाल इतना छोटा है कि यार इसमें पढ़ने में और सोचने में अपने को time based होगा ही तो इस तरीके का सवाल हमारा target होना चाहिए क्योंकि इस तरीके के सवाल अगर मेरे को आत लिकत क्या होता है पहले लाइन पर ही आखरी तक पहुंसते पहुंसते पहली लाइन भूल गया तो यह छोटे सवाल बहुत अच्छे होते तो कि चोटा सवाल है ग्रेविटेशन का सवाल है, हाँ देखा, आया तो ठीक, किया, ठीक लगाया, आगे बढ़ गया, अब अगले सवाल की बात, देखो सवाल का वेडियेशन तुम देखना बस, अब कुछ ऐसे सवाल होते हैं, जिसमें और रेडी पिक्चर बना हुआ होता है, ये पिक्चर 90% ब अच्छा, ratio of Q1 by Q2 when switch is close, मैंने सवाल पढ़ लिया, 10 seconds सोच लिया, हाँ, मेरे से बन जाएगा, पिक्चर देख की किलियर हो गया, तो पिक्चर वाला सवाल ऐसा होता है, जो अपने को बहुत अच्छे से किलियर कर देता है, जो अपने को बहुत अच्छे से किलियर कर देता और अपने को ज़्यादा उसमें सोचना नहीं पड़ता है, ठीक है, अब कुछ सवाल ऐसे होते हैं, जो सच में दिमाग खराब करते हैं, ऐसे यह सवाल, हर साल जेई में उसमें एक दो सवाल ऐसा आता ही आता है, जो काफी बड़ा, खतरनाक सा पिक्चर, देखने में लगत का कुछन है, अब प्रॉब्लम गया है, यहां से पढ़नाय स्टार्ट किया, यहां पहुंसते पहुंसते यह लाइन भूल गया क्या लिखा हुआ था, फिर से स्टार्ट किया, आखरी बला लाइन भूल गया क्या लिखा हुआ था, अब दो अप्शन है, या तो इस तरह के स कर सकते हूँ बट अगर तुम्हारा थोड़ा सा भी धिला पिला है बेटर डेज लीव कर दो आखनी में करना जब टाइम बचाती हूँ लेकिन जानते हो बड़े-बड़े सवालों का एक खास बात और होता है जो कि यही मेंस वाले कई बार यह गलती करते हैं गलती क्या बोलो एक बच्चा क्या किया वह option देख रहा है बस उसने बोला यह option में नीचे k है यहाँ cbl है यहाँ cb2l है और यहाँ m2 और कुछ अलग-अलग टाइम का option है ना उस जी इसको थोड़ी दर के लिए भूल जाओ यहाँ मालों कोई option था उसने देखा यह चारों option में डाइबीन स इन में से जिसका dimension time period के बढ़ाबर होगा वही मेरा answer होगा तो इस तरीके का सवाल यही में में पूछता है तो जब भी बड़े-बड़े question रहना एक thought तुम्हारा dimensional analysis पे जाना चाहिए एक thought जाना चाहिए तो यह कई बार होता है कि वो tricky सवाल पूछते हैं वो नहीं चाहते ह किता solve करो वो चाहते है कि तुम dimension analysis से चाड़ो option में देख लो किसका dimension T के बढ़ाबर आ रहा है और directly answer वही मारती आ जाओ तो कि कई बारते को किता different और यह मैं नहीं बोल रहा तुम previous year देखू ऐसे ही gas का pressure में ऐसे ऐसे time period का सवाल ऐसे ऐसे सवाल दिये बढ़े है जो कि time period मन तुम्हें बस option चेक करना है solvable है ऐसा है कि solve नहीं किया जा सकते है उनको solve किया जा सकता है but time taking है solve करोगे 5 minute लगेगा करोगे 2 minute लगेगा तो भाई मेरे को तो answer चीए मैं क्यों दिल पे लेकर उसको solve करूँ तो जब भी बड़े सवाल आते हैं अगर तुम्हें हल्का सभी doubt है में skip कर दो लेकिन अगर option तुम्हें काफी different दिखें तो एक बार डाइमिंटनल analysis के बारे में सोचना चीए तुम्हे आई बात समझ में तो इस तरगे के सवाल हो गए पिक्चर वाले सवाल हो गए यह तुम्हारे favorite होने चीए पिक्चर देखा हाँ यह लगड़ा है बनेगा इसको तो attempt करना ही करना है आगे वड़ा छोटे सवाल दो दो तिन ती लाइन वाले सवाल हाँ यार यह तो gravitation का सवा यह तो बनना है पढ़ा सवाल 10 सेकेंड सोचा कर दिया या फिर इस तरीकी का जिसमें पिक्चर द्रौ करना पड़े वह statement देगा प्रॉपर पिक्चर द्रौ करना पड़ेगा फिर सवाल को attempt करना पड़ेगा इन पॉइंट्स को तुम ध्यान रखो और question को skip करना सीखो अगर फिजिक्स का सबसे खास बात होती है तुम्हें लगा कि आ जाएगा आखडी तक पहुची गया है आ जाएगा जब पता चलेगा कि 10 मिनट हो गया वो नहीं आया ऐसा होता है इसलिए better है skip करना सीखो नहीं आये और छोड़ो यार 25 question है अगला करनेंगे उसके अगला करनेंग जिनके फिजिक्स में मार्क उतने अच्छे नहीं आ रहे है या जिनका फिजिक्स का strategy वर्क नहीं कर रहा है जिनका वर्क कर रहा है वो अपने strategy पे ही stick रहें वो मेरी बात ना सुनें ठीक है मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए भाई टेक केर और अल्द वेस्ट और वीडियो को लाइक करेंगा